अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to my channel know your medicine. आज हम जिस मेडिसिन का रिव्यू करने जा रहे हैं उसका नाम है Cavid. ये एक certified organic plant calcium, magnesium और विटामिन डी सप्लीमेंट है, जिसको हम बच्चों और बड़ों दोनों में इस्तेमाल कर सकते हैं। जेनेटिक्स फार्मा इसको मैन्युफैक्चर करती है और ये टैबलेट और सिरप फार्म दोनों में मुश्तमिल है। और ये देखते हैं कि हम इसको किन किन पर्पज़ में इस्तेमाल कर सकते हैं। उससे पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब मेरा चैनल, ताकि नई आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। आइए देखते हैं कि हम इसको किन किन पर्पज़ में इस्तेमाल कर सकते हैं। सबसे पहले ट्रीटमेंट ऑफ the hypocalcemia. इससे मुराद है कि अगर ब्लड में कैल्शियम का लेवल लो हो तो उसकी ट्रीटमेंट में हम इसका इस्तेमाल करते हैं। सेकेंडली osteoporosis एंड osteomalacia. पहले osteoporosis, जैसा कि आप पिक्चर में देख सकते हैं कि इससे मुराद है कि बोन्स का खोखलापन, इसमें हड्डियाँ खोखली हो जाती हैं और जिसकी वजह से ये कमज़ोर हो जाती हैं और इनके टूटने का रिस्क बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो इसकी ट्रीटमेंट भी, ट्रीटमेंट के लिए भी हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा osteomalacia, इससे मुराद है कि विटामिन डी की कमी की वजह से जो हमारी हड्डियां हैं वो कमज़ोर हो जाती हैं, जिसकी वजह से इनके टूटने का ख़दशा ज़्यादा हो जाता है। तो उसकी ट्रीटमेंट के लिए भी हम इसका इस्तेमाल करते हैं और इसमें उसमें इसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा कारामद है। इसके अलावा जो तीसरी डिज़ीज़ है उसका नाम है रिकेट्स। ये एक बच्चों की डिज़ीज़ है। इस डिज़ीज़ में जो बच्चों की बोन की डेवलपमेंट ग्रोथ है वो बहुत ज़्यादा मुतासर होती है, जिसकी वजह से उनकी हड्डियों में दर्द होना शुरू हो जाती है और उनकी हड्डियाँ कमज़ोर रह जाती हैं और बाज़ औक़ात तो उनकी हड्डियाँ टेढ़ी भी हो सकती हैं। तो उसको ट्रीट करने के लिए हम इसका इस्तेमाल करते हैं और उसमें इसका रिज़ल्ट बहुत ज़्यादा अच्छा है।
इसके अलावा बाज़ औक़ात बच्चों के दांतों की ग्रोथ यानी उनके दांत टूटना शुरू हो जाते हैं, वो ये विटामिन डी की कमी की वजह से होता है तो उसको ट्रीट करने के लिए भी हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसकी ख़ास बात यह है कि ये एक नेचुरल सप्लीमेंट है और इसके बहुत ज़्यादा कम साइड इफ़ेक्ट हैं, जिसकी वजह से डॉक्टर इसको रिकमेंड करते हैं। जैसे कि आप इसकी कंपोजिशन देख सकते हैं कि कैल्शियम, मैग्नीशियम और विटामिन डी ये तीनों को कवर करती है और इनके अपने अपने फ़वाइद हैं। आइए अब इसकी डोज़ देखते हैं। वो बच्चे जिनकी उम्र छः साल से कम होती है, उनमें इसकी डोज़ 2.5 ml दिन में दो दफ़ा है, जबकि वो बच्चे जिनकी उम्र छः साल से ज़्यादा और बारह साल से कम होती है, उनमें इसकी डोज़ 5 ml दिन में दो दफ़ा है, जबकि बड़ों में इसकी डोज़ 5 ml दिन में तीन दफ़ा है। ये ये कैप्सूल फॉर्म में भी अवेलेबल है, जिसमें इसकी डोज़ वन कैप्सूल डेली है और इसको इस्तेमाल करने से पहले हमेशा डॉक्टर से रुजू करना चाहिए, बाद में इसका इस्तेमाल करें। आइए अब इसका अब्जॉर्प्शन और डिस्ट्रीब्यूशन रेट देखते हैं। जो नेचुरल कैल्शियम यानी एलजी कैल्शियम है, इसका अब्जॉर्प्शन रेट 75 परसेंट, जबकि जो कन्वेंशनल कैल्शियम यानी कैल्शियम कार्बोनेट है, उसका अब्जॉर्प्शन रेट 69 परसेंट है। इसी तरह इसका मेटाबॉलिज्म और एक्सक्रीशन को देखते हैं। इसके इसकी एक्सक्रीशन यूरिन और फीसिस के थ्रू होती है। बहुत सारे फैक्टर हैं जो कि कैल्शियम की सक्रीशन को ज़्यादा करते हैं, मसलन कैफीन, प्रोटीन और सोडियम वगैरह। इसलिए जब कैल्शियम का यूज़ करें तो इनको कम से कम इस्तेमाल करना चाहिए। आइए अब Cavid और रो कैल्शियम में मेन डिफरेंस देखते हैं। ये एक रिसर्च है जो कि हार्वर्ड मेडिकल स्कूल की है, जिसमें ये बताया गया है कि जो आम कैल्शियम है यानी लाइमस्टोन लाइमस्टोन है, वो हार्ट रेट को इंक्रीज़ करती है, जिसकी वजह से हार्ट अटैक के चांस ज़्यादा हो जाते हैं। और जबकि जो Cavid है उसमें इस तरह की कोई बात नहीं है। इसी तरह अगर इसके साइड इफ़ेक्ट देखते हैं, ये एक रिपोर्ट है जिसमें बताया गया है कि इसके कोई side effect नहीं है, जिसकी वजह से आप इसको बग़ैर किसी पूछे से यूज़ कर सकते हैं।
आइए अब इसकी स्टोरेज कंडीशन देखते हैं। इसको हमेशा रूम टेम्परेचर के ऊपर स्टोर करना चाहिए। लाइट और नमी से बचाना चाहिए। और इसको इस्तेमाल करने से पहले हमेशा इसकी एक्सपायरी चेक करनी चाहिए। और एक बात का ख्याल रखें कि इसको इस्तेमाल करने से पहले हमेशा अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें। उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा लेक्चर पसंद आया होगा। तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel. अल्लाह हाफिज़।